हेलो my dear friends, मैं हूं विजेंद्र और आप लोगों के साथ आ गया हूं एक नए सेशन के साथ। हमारे देश के प्रधानमंत्री सिर्फ इंडिया में ही पॉपुलर नहीं थे, अब वो इंटरनेशनली भी यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया जैसे बड़े-बड़े देशों के लीडर्स को पीछे छोड़ के और पॉपुलैरिटी की रेस में दूसरी बार हरा के 70% अप्रूवल रेट के साथ में वर्ल्ड फेमस लीडर बन गए हैं। लेकिन ऐसा कौन सा राज है जिसके कारण ये इस जगह पे पहुंचे हैं, इसके बारे में तो मैं बात करूंगा ही, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि गुजरात की सीएम की कुर्सी से उठ के जो इंसान आज प्रधानमंत्री की पोजीशन पहुंचा है और पूरी दुनिया के सभी नेताओं के साथ कंधे पे कंधा मिला के आगे बढ़ रहा है, उसके पीछे का राज है क्या? 2019 के इलेक्शन के दौरान इंडिया ही नहीं, इंडिया के बाहर रहने वाले भी 43% भारतवासी Narendra Modi जी को अपना लीडर चाहते थे, उनके सपोर्ट सिस्टम थे। तो क्या यही है वो राज जो उनको all over the world famous बनाने के अंदर एक इंपॉर्टेंट पार्ट रोल प्ले करता है? तो हम Narendra Modi जी के सपोर्ट में खड़े ही क्यों थे और ये सब लोग क्यों खड़े थे, इन सभी राजों का पर्दा खोलूंगा आप लोगों के सबके सामने मैं आज इस सेशन के अंदर। तो आज हम बात करेंगे वर्ल्ड्स मोस्ट पॉपुलर नेताजी, that is modi. तो ये रेटिंग दी किसने और कैसे, किस तरीके से दी जाती है? तो सबसे पहला, ये लगभग इंडिया और इंडिया के साथ में जितने भी वर्ल्ड के जो प्रोमिनेंट लीडर्स हैं, सारे देशों के, इन सबको पहली बार नहीं दूसरी बार इन्होंने पीछे छोड़ा है। 2020 के शुरुआत में भी और नवंबर के अंदर भी, और अब यहाँ पे आज हमने जो न्यूज में देखा है उसमें भी modi ने लगभग सभी को पीछे छोड़ दिया है। अब बात करते हैं कौन देता है। तो मॉर्निंग कंसल्ट नाम की एक कंपनी है जो क्या करती है, वो जितने भी लोगों ने रियल टाइम में जितने भी पॉलिटिकल एनालिसिस होते हैं उनको चेक किया जाता है, उस डेटा को ये वोटिंग के अंदर कन्वर्ट करते हैं और वोटिंग के हिसाब से फिर ये अप्रूवल और डिसअप्रूवल के बेसिस के बाद एक रिजल्ट बाहर आता है और उसके थ्रू लोगों से क्वेश्चन किए जाते हैं और उनसे, अ, व्यूज लिए जाते हैं और उसके बाद में इस रिपोर्ट को पब्लिश किया जाता है। इसके लिए बहुत सारे फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट रह जाते हैं, जैसे कि कोविड के दौरान वैक्सीन के जो सवाल रहे दुनिया के, उसमें हमारे इंडिया का क्या रोल रहा, आज के दिन ग्लोबल क्लाइमेट के लिए हम क्या कर रहे हैं, जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी जो है उसमें हमने क्या रोल प्ले किया है, ये सब चीजें इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं।
तो ये पॉपुलैरिटी के पीछे के सीक्रेट हैं क्या? तो उस सीक्रेट को मैं अनफोल्ड करने जा रहा हूं अब, तो वीडियो के साथ बने रहें और लास्ट तक जरूर देखें। तो सबसे पहला सीक्रेट है नरेंद्र मोदी जी का, और वो है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया के ऊपर ये बहुत ही ज़्यादा एक्टिव है और ऐसा कहा जाता है जो इनकी मन की बात जो एक सेशन आता है, पॉडकास्ट जो आता है, उसमें लगभग 66% लोगों की इन्वॉल्वमेंट है। वहाँ हमारी जनता जो है वो लगभग 66% पॉपुलेशन जो है वो उसके अंदर इन्वॉल्व होती है। दूसरी बात रही ना सिर्फ ये सोशल मीडिया बट इसके अलावा ये लाइव इवेंट्स में भी यंगस्टर्स और यूथ के साथ में रेगुलर बेसिस पे जुड़ते रहते हैं, मिलते रहते हैं। तो क्या ये एक पहला राज जो है क्या सभी नेताओं के लिए कारगर रहेगा? ये मुझे कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं। मगर ये क्यों है कि हमारे जो बाहर रहने वाले जो इंडियन सिटीजन्स हैं उसके पीछे का राज क्या है कि वो इतने फेमस हुए उनके बीच? तो उसका कारण है, सबसे बड़ा कारण वो ये है कि जो उन्होंने पॉलिसीज फॉरेन में रहने वाले एनआरआईज के लिए बनाई हैं, जैसे इमिग्रेशन लॉज और इसके साथ में साथ में ई प्रोसेस ऑफ वीजा, जिसके कारण से बहुत आसान हो गया उनके लिए। और ये कुछ पॉलिसीज हैं जिसके कारण से उन्होंने उन लोगों का भी दिल जीत लिया जो भारत में नहीं, भारत के बाहर रहते हैं, but they are the citizen of India. अब मोदी जी की देश विदेश की पॉपुलैरिटी से आगे बढ़ते हैं कि दुनिया भर के लीडर्स के बीच में इतने पॉपुलर क्यों हैं। तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि 2014 के बाद से नरेंद्र मोदी जी एक के बाद एक होने वाली विश्व यात्राओं के अंदर उन्होंने, आपने देखा होगा कि 2014 के अंदर इंडिया के पीएम बनते ही सबसे पहला एजेंडा जो था वो था फॉरेन पॉलिसीज को स्ट्रॉन्ग करना, और इसलिए उन्होंने कई फॉरेन पॉलिसीज को बनाया गया और उन फॉरेन पॉलिसीज के थ्रू अच्छे रिलेशनशिप्स बने, अच्छे ट्रेड्स बन पाए, अच्छा डेवलपमेंट हो पाए। जैसे सन 1991 के अंदर लुक ईस्ट पॉलिसी की गई थी, जिसे अब एक्ट ईस्ट पॉलिसी बना दिया गया है, जिससे India South East Asia countries के साथ में बहुत अच्छे, फिलीपींस, बर्मा, थाईलैंड, इनके साथ में इकोनॉमिक और अदर रिलेशंस के अंदर स्ट्रॉन्ग अपना बॉन्ड क्रिएट कर पाया। और इंडिया चाइना के जो इन्वॉल्वमेंट है हमारे साथ, उसको भी काउंटर करने के लिए बहुत सारी चीजों के अंदर इसका हेल्प मिल पाया। जहां तक बात करें इंडिया के साउथ एशियन कंट्रीज जैसे भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और मालदीव्स, इनके साथ भी हमारे पीसफुल रिलेशनशिप बनाने की, भरोसा रखने की हमारी पॉलिसी जो है उसको आगे बढ़ाने की पूरी कोशिश की है।
क्योंकि इन सभी देशों की इकोनॉमी जो है और हमारी इकोनॉमी इनसे इंटरलिंक्ड है। क्यों? क्योंकि एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज जो है हमारे देश के जो पड़ोसी देश हैं, जो नेबरहुड, उसके हमारे ऊपर भी बहुत बड़े इफेक्ट हैं। जैसे सार्क और इन सब के जो इनिशिएटिव्स हैं ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट और प्रायोरिटाइज किया जाता है। अब बात करते हैं कि क्या ये सब कारण दुनिया का सबसे मोस्ट पॉपुलर नेता narendra modi को हमेशा बने रहने देगा या नहीं। तो हमें आप लोगों से ये कमेंट बॉक्स में जानना है, क्या आपको लगता है कि दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट नेता narendra modi ही रहेंगे? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इसी के साथ आप लोगों से लेता हूं मैं अलविदा और जय हिंद, जय भारत।